हेलो दोस्तों तो आज मैं साड़ी फोल्ड करने के आपको कुछ बहुत ही अच्छे टिप्स बताऊँगी, जिनसे आप मिनटों में साड़ी को फोल्ड कर सकोगे। तो ये देखिए, यहाँ पे मैंने एक साड़ी ले ली है और इसे किस तरह से फोल्ड करना है तो प्लीज़ आप वीडियो को पूरा पूरा वॉच कीजिएगा, तभी आपको सारे टिप्स समझ में आएँगे। तो ये देखिए, मैंने इसे पहले से ही इस तरह से फोल्ड करके रखा है। तो आपको इसे फोर लेयर में फोल्ड कर लिया है। इसके बाद हमें इसे दोबारा से फोल्ड करना है। ये देखिए, जैसे कि मैं वीडियो में दिखा रही हूँ, ठीक इसी तरह से आपको फोल्ड करना है। तो ये देखिए फ्रेंड, इसकी फोल्डिंग हो चुकी है। अब हमें इसे इस तरह से फोल्ड कर लिया है। इसके बाद लिया है ब्लाउज और ब्लाउज को भी हम इसी में रख देंगे। तो ये देखिए, ब्लाउज को कुछ इस तरह से फोल्ड करना है ताकि इसी में ब्लाउज आ जाए, तो ब्लाउज भी अच्छे से आ जाएगा। इसके बाद हमने ऊपर की साइड से इसे नीचे की साइड फोल्ड किया है और इसका ये जो नीचे वाला हिस्सा है तो हम इसमें इस तरह से अंदर कर देंगे। तो ये देखिए फ्रेंड, साड़ी बहुत ही अच्छे से फोल्ड हो चुकी है और इसकी फोल्डिंग भी नहीं खुलेगी और आप कम से कम जगह में रख सकते हैं। इसे रखने में ज़्यादा जगह नहीं लगेगी। तो आपको ये आइडिया कैसा लगा? तो नेक्स्ट आइडिया होने वाली है साड़ी को फोल्ड करने के लिए। तो ये देखिए, फोर लेयर में मैंने साड़ी को फोल्ड कर लिया है। अब इसे हम दोनों साइड से फोल्ड करेंगे। तो ये देखिए, इस तरह से आप इसे फोल्ड कर लीजिएगा, जैसे कि मैंने आगे दिखाया हुआ था, ठीक हम उसी तरह से सबसे पहले इसे फोल्ड करेंगे। इसके बाद हम ऊपर वाले हिस्से को फोल्ड करेंगे नीचे की साइड। इसके बाद ले लिया है ब्लाउज और ब्लाउज को इसी में रख देंगे। तो ये देखिए फ्रेंड, साड़ी फोल्ड हो चुकी है बहुत ही अच्छी तरीके से। इसी में आप पेटीकोट भी रख सकते हैं। इस तरह से आप साड़ी को फोल्ड कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड, बढ़ते हैं नेक्स्ट आइडिया की तरफ। तो फ्रेंड, इसमें हम पेटीकोट और ब्लाउज को एक साथ रख करके दिखाएंगे। आपको साड़ी ले लेनी है और उसे अच्छे से फोल्ड करना है, जैसे कि मैं वीडियो में दिखा रही हूँ। तो ये देखिए, मैंने यहाँ पे साड़ी को इस तरह से फोल्ड कर लिया है, ये देख सकते हैं आप। तो आज मैं ब्लाउज में साड़ी और पेटीकोट रख कर के दिखाऊंगी और इसकी फोल्डिंग बिल्कुल भी नहीं खुलेगी। और आप सोचोगे काश हमें ये पहले पता होता। तो साड़ी फोल्ड करके अलग रख दी है साइड में। इसके बाद आपको लेना है ब्लाउज।
जो भी साड़ी की मैचिंग का ब्लाउज हो, आप वो ले लीजिएगा। इसके बाद ये देखिए आपको क्या करना है, जो ये साड़ी है तो इसे ब्लाउज के बीचों बीच रखना है। इसके बाद जो इसका पेटीकोट हो आप उसे ले लीजिएगा और साड़ी के ऊपर रख दीजिएगा जहाँ पे ब्लाउज है, ब्लाउज के बीचों बीच। इसके बाद आप इसकी हुक्काई अच्छे से लगा दीजिएगा। हुक्काई लगाने के बाद आप इसकी स्लीव्स को इस तरह से फोल्ड कर लीजिएगा। ये देखिए तो मैंने ब्लाउज़ को दोनों साइड से फोल्ड कर लिया है। इसके बाद ये देखिए हमें साड़ी के जो नीचे वाला हिस्सा है उसे ऊपर की साइड करना है और जो ऊपर वाला हिस्सा है उसे हम इस तरह से ब्लाउज़ के अंदर डाल देंगे। तो ये देखिए फ्रेंड, आप जो है कि इस तरह से ब्लाउज में साड़ी को रख सकते हैं। और ऐसे रखने से फ्रेंड क्या होगा कि ब्लाउज और पेटीकोट एक साथ मिल जाएंगे। और इस तरह से अगर आप साड़ी को रखोगे तो आपकी अलमीरा में काफ़ी स्पेस रहेगा, जिससे आप और भी कपड़े रख सकते हैं और कोई भी परेशानी नहीं होगी आपको साड़ी को पहनने में। ना ही आपको पेटीकोट ढूंढने की ज़रूरत पड़ेगी और ना ही ब्लाउज़ को। तो ये देखिए फ्रेंड, इस तरह से आप जो है कि साड़ी को रख सकते हैं इसी तरह से। तो फ्रेंड कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि आपको इनमें से कौन सा टिप्स सबसे अच्छा लगा। क्या फ्रेंड आपका भी साबुन बहुत ही जल्दी गल जाता है और अपने साबुन को आप महीनों चलाना चाहते हैं, तो आज का आइडिया आपके लिए है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको लेना है साबुन, नहाने वाला हो या कपड़े धुलने वाला हो, जो भी हो आप ले लीजिएगा। तो यहाँ पे ये देखिए मैंने लक्स साबुन ले लिया है नहाने वाला। तो यहाँ पे लक्स साबुन लेने के बाद आपको लेना है एक कील और कील से इसमें एक छेद करना है। तो ये देखिए बहुत ही आसानी से इसमें छेद हो जाता है और टाइम भी नहीं लगता है, क्योंकि साबुन ये बहुत ही मुलायम होता है। तो ये देखिए फ्रेंड, इस तरह से इसमें छेद बना लिया है। इसके बाद आपको लेना है कोई भी धागा जो मजबूत हो। तो यहाँ पे मैंने मजबूत वाला धागा ले लिया है और इसकी टू लेयर कर ली है। इसके बाद हमने जो ये होल बनाया था इसी में हम धागा को डाल देंगे। तो ये देखिए फ्रेंड, ऐसे ही नहीं जा रहा था तो मैं कील की सहायता से जो है कि धागा को डाल देती हूँ फ्रेंड। तो धागा अच्छे से इसके अंदर चला गया है, तो हम कील को निकाल लेंगे। तो कील को निकाल लिया है। इसके बाद हम इसमें एक अच्छे से नॉट लगा देंगे।
ताकि ये अच्छे से मज़बूत हो जाए और ये धागा निकले नहीं। तो ये तो फ्रेंड, आप मेरी वीडियो किस गांव, किस शहर से देख रहे हैं, ये भी कमेंट बॉक्स में जल्दी से बताएं। तो फ्रेंड, साबुन नहाने के लिए यूज करते हो आप या फिर हाथ धुलने के लिए यूज करते हैं तो क्या होता है, वो बहुत ही जल्दी गल जाता है। तो इसके बाद जो हमने इसमें धागा बांधा था तो इस तरह से आप इससे हाथ को अच्छे से वॉश कर लीजिएगा और साबुन को अच्छे से धुल दीजिएगा। इसके बाद या तो आप इसे कहीं कील में हैंग कर दीजिएगा या फिर नल के ऊपर इस तरह से आप इसे हैंग कर दीजिएगा या फिर बाथरूम में कहीं भी आप कील लगा लीजिएगा तो उसी में इस तरह से हैंग करके रखें। तो इससे फ्रेंड क्या होगा कि आपका साबुन महीनों चलेगा और गलेगा भी नहीं और बहुत ही जल्दी ये सूख जाएगा। तो फ्रेंड, आपको ये आइडिया ज़रूर पसंद।